चंदोली में प्रदेश अद्यक्षोर चंदोली सांसत महंदरनात पांडे के प्रयास पर एक ग्रेड ट्रामा सेंटर के आदारशीला रखी गई इस मोके पर केंद्रिय स्वास्त मंत्री जेपी नड़ा केंद्रिय स्वास्त राज्य मंत्री अनुप्रिया पतेल भी मौझूद रहे इस जोरान बाकाइदा भूमी पूजन कर चंदोली के मुगल सरा अलाके में एनेस टू के समीप महेवा गाउं में भूमी पूजन कर आदारशीला रखी गई पहले दो करोड तीस लाग की लागत से बनने वाले ट्रामा सेंटर को यहां पहुचे केंद्रिय स्वास्त मंत्री ने अपग्रेड कर लगबग 10 करोड की लागत से बनने वाले एक ग्रेड ट्रामा सेंटर में तपदिल किया है दरसल चंदोली के मुगल सराय में ट्रामा सेंटर प्रस्तावित किया था जिसको लेकर के इंद्रिय स्वास्त मंत्री जेपी नड़ा स्वास्त राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल समेथ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष चंदोली पोचे थे इस जोरान पत्रकारों से बात करते हुए महंद्र पांडे ने कहा कि यहां चंदोली और चंदोली से सटे बिहार के कई जनपदों के लिए संजीवनी का काम करेगा वहीं पांच राजियों में होरेज चुनाओ की मतगर्णा को लेकर पूचे गए सवाल पर महंद्र पांडे ने कहा कि इंतजार कीजिए चमतकारिक रूप से भाजपा के पक्ष में मत पड़े हैं तमाम एग्जिट पोल को जूठे लाते बाजपा के साथ खड़े मिलेंगे लोग हिंदुस्तान की सरकार ने अभी इस सासन में 85 हिंदुस्तान में ट्रामा सेंटर का प्लान किया है अपने आप में उस 85 में 13 यूपी में मिलें और 13 में भी सबसे महत्वपूर्ण देश की सबसे बड़ी नेच्टू के किनारे ट्रामा सेंटर मैंने अस्तापित कराने का जो प्रतन किया मानी नड़ा जी के सायोग से आज इन्होंने उसका लेवल भी उच्छ कर दिया यह धाई करोड की प्लान से लो लेवल का ट्रामा सेंटर था आज सरवोच अस्तर का दस करोड की प्लान का ट्रामा सेंटर यहां आसपास चंदवली जनपत, पुरवांचल, बिहार इस राज़ते से गुजरने वालों के लिए यह एक प्रकार से बहुत बड़ा चिकिस्ता और आकस्मिक परिस्टियों में इलाज का बहुत बड़ा केंदर बनेगा आप मदगरना की प्रतिक्षा करिए चमतकारिक भाज़पा के पक्ष में रिजल्ट आ रहे हैं प्रतिख्षा करिए 11 तरीख को जனता है बाज़पा के साथ है । मन्यम स्वामी जी ने कहा है कि राम मंदिर नहीं बनेगा तो सरकार की रा देंगे वो उनका नेजी विचार है स्वामी जी के विचार बर मैं को टिपड़ी नहीं करूँ